हेलो बच्चों, मैं NTR Sharma आप सबका फिर से आपके अपने चैनल NTR Maths पे स्वागत करता हूं। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह से देखेंगे। इससे पहले के जो वीडियो था उसमें हम लोगों ने एक से लेकर बारह तक कंप्लीट कर लिया था क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है ये आपका टेंथ लेवल के लिए है और इसमें जो भी क्वेश्चन मैं कराऊंगा वो सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, चाहे वो बिहार बोर्ड का हो या फिर ICSE बोर्ड का हो या फिर आप देख रहे हो CBSE बोर्ड के। ठीक है, सारे क्वेश्चन सेम ही आते हैं, तो आप लोग इसको कंटिन्यू करके रहो। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का जो क्वेश्चन है इसमें हमसे कहा है कि साइन क्यू यानी कि साइन क्यू थीटा प्लस में cos cube theta divide by sine theta plus cos theta plus में sine theta into cos theta को सॉल्व करके दिखाना है हमें, इसको सिंप्लीफाई करना है। तो आप यहाँ पे देख रहे होगे कि साइन क्यू थीटा प्लस में कॉस क्यू थीटा यानी पावर में क्या लगा हुआ है क्यू क्यू। इसका मतलब आप जान सकते हो कि इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा मेरा, ए क्यू और प्लस में बी क्यू का फॉर्मूला यहाँ पे इंप्लाई होने वाला है। तो A cube plus B cube का जो फॉर्मूला होता है मैं उसे एक बार लिख देता हूँ। ये होता है आपका कि A plus B into A square minus A B plus B square होता है। अगर आप ये मान के चलो कि ए का जो मान है वो आपका यहाँ पे साइन थीटा होगा और बी बराबर कॉस थीटा मान के चलो, तब इसको सॉल्व करने में आपको आसानी होगी। तो जब ए का मान साइन थीटा बी का मान कॉस थीटा है तो आप देख रहे होगे कि साइन क्यू थीटा प्लस में कॉस क्यू थीटा है, तो इसके जगह पे हमें क्या लिखना होगा, हमें ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा ए प्लस बी का, यानी कि फर्स्ट टाइम आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे साइन थीटा प्लस में कॉस थीटा ब्रैकेट में स्क्वायर वाला पार्ट को मैं एक तरफ लिखता हूँ, यानी कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा और इंटू में ए माइनस बी है उसे मैं साइड में लिख देता हूँ, माइनस में ए माइनस बी यानी कि साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा और डिवाइड में जो है वो रहेगा ही रहेगा। नीचे आपका दे रखा साइन थीटा प्लस में कॉस थीटा और इधर भी दे रखा है आपका प्लस में साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा। अब देखिएगा आप यहाँ पे ये जो आपका साइन थीटा और प्लस कॉस थीटा जो है डिनोमिनेटर पार्ट ये आपका कैंसिल हो जाएगा इस वाले पार्ट से। यहाँ क्या बचेगा कि sine square theta plus cos square theta का वैल्यू क्या होता है, वन होता है, तो वन माइनस में यहाँ पे sine theta into cos theta रहेगा ही रहेगा, साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा और बाकी जो बचा पार्ट इधर प्लस का साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा। अब देखोगे आप तो ये भी आपका प्लस और माइनस के रूप में आ चुका है, ये दो भी कैंसिल हो जाएंगे, तो लास्ट में आपके पास क्या बचेगा, वन बचा, यानी कि one is the final answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि three minus tan theta divide by three cosec theta minus में सेक थीटा, इसको सिंप्लीफाई करना है। आपको पता होगा कि tan theta के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, साइन बटे कॉस। यहाँ लिखते हैं हम लोग कि थ्री के लिए थ्री रहेगा माइनस में tan theta के लिए आप लिख लो साइन थीटा डिवाइड में कॉस थीटा, और ये जो बटा वाला पोर्शन है ये आपका यहाँ पे आ जाएगा। अब थ्री का थ्री फिर से यहाँ पर इंटू कॉसेक के लिए आपको पता है कि एक बटे साइन थीटा का यूज होता है, तो साइन थीटा माइनस का माइनस सेक के लिए एक बटा कॉस थीटा। अब इसके बाद क्या होगा, अगर आप यहाँ पे देखो तो इसको जब भिन्न का घटाव कीजिएगा तो इसका एलसीएम क्या आएगा, कॉस थीटा, ये ऊपर चला जाएगा थ्री कॉस थीटा माइनस में साइन थीटा डिवाइड बाई यहाँ पर इसका एलसीएम हो जाएगा साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा। अब साइन से साइन कैंसिल, कॉस बचेगा, कॉस जाएगा ऊपर तो ऊपर हो जाएगा आपका थ्री कॉस थीटा, फिर से माइनस कॉस से कॉस कैंसिल, साइन बचेगा, साइन जाएगा ऊपर एक के साथ, तो यहाँ पे हो जाएगा साइन थीटा। अब देखिएगा कि इसको जब ये भाग के रूप में अभी जब क्रॉस गुना के रूप में लाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री कॉस थीटा माइनस में साइन थीटा डिवाइड में कॉस थीटा मल्टीप्लाई विथ ये जो आपका नीचे वाला पोर्शन ऊपर चल जाएगा और ऊपर वाला नीचे, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा आपका साइन थीटा इंटू में cos theta divide by three cos theta minus में साइन थीटा। अब ये वाला जो पोर्शन है आपका इस वाले पोर्शन से कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी कि थ्री कॉस थीटा माइनस में साइन थीटा और थ्री कॉस थीटा माइनस में साइन थीटा कैंसिल, ये कॉस थीटा इस कॉस थीटा से कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या आपके पास, सिंपल साइन थीटा बचेगा, ठीक है, और यही फाइनली आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे कहा है कि two cos square theta plus two by one plus, यहाँ पे भी आपका कॉस स्क्वायर थीटा ही होगा, ये गलत लिखा गया है, ठीक है, इसको सॉल्व करना है, ये कैंसिल कर दिया, ठीक है। यानी क्वेश्चन जो आपका कुछ इस तरह से दे रखा है कि two cos square theta plus two by one plus cot square theta दे रखा है। आपको पता होगा फॉर्मूला कि one plus cot square theta के लिए हम लोग लिखते हैं क्या, कॉसेक स्क्वायर थीटा, ये आपका फॉर्मूला है। तो अगर यहाँ पे इस चीज़ का यूज कीजिएगा तो टू कॉस स्क्वायर थीटा का कॉस स्क्वायर थीटा ही रहेगा, ये टू का टू, और one plus cot square theta के लिए नीचे आपका आ जाएगा कॉसेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब इसके बाद क्या देखिए कि टू कॉस स्क्वायर थीटा तो ज्यों का त्यों ही रहेगा अभी आपका, प्लस में ये टू, और ये जो है आपका, अगर आप यहाँ पे देखोगे मल्टीप्लाई विथ वन तो one by cosec square theta होता है आपका sine square theta, that means two into यहाँ पर वन बटा कॉसेक जो होगा ये साइन के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा और स्क्वायर जो है लगा रहेगा इसमें। अब टू टू दोनों में मैच कर रहा है, टू को बाहर निकाल लीजिए, अंदर क्या बचेगा कॉस स्क्वायर थीटा और प्लस में साइन स्क्वायर थीटा, टू ज्यों का त्यों रहेगा। और cos square theta plus sine square theta के लिए आपको पता है कि इसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है, यानी मल्टीप्लाई विथ वन, यानी फाइनली आपके पास क्या आएगा, टू आंसर होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि टू साइन स्क्वायर तिरसठ डिग्री प्लस में वन प्लस में टू साइन स्क्वायर सैंतीस degree divide by three cos square सत्रह डिग्री माइनस में two plus three into cos square तिहत्तर डिग्री, इसको सॉल्व करना है। आपको फॉर्मूला ये पता होगा, मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको कि साइन थीटा इक्वल टू आप लिख सकते हो कि कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा, या फिर कॉस थीटा इक्वल टू लिख सकते हो कि साइन 90 डिग्री माइनस में थीटा। ये दोनों फॉर्मूला का इसमें यूज होगा। आप चाहो तो यहाँ पे स्क्वायर भी लगा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला इसको। तो इसी चीज़ का हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे, जो आपको क्वेश्चन दे रखा है, यहाँ पे दे रखा है टू साइन स्क्वायर तिरसठ डिग्री, और ये जो प्लस का वन है इसे मैं बाद में लिखूंगा, पहले मैं इसे ले लेता हूँ, प्लस में टू। और जब आप यहाँ पे देखोगे कि साइन स्क्वायर सैंतीस डिग्री है, और सॉरी सत्ताईस डिग्री है, तो आप इसके लिए लिखोगे नाइन्टी डिग्री के एंगल में, तो साइन स्क्वायर का मैं साइन स्क्वायर रहने देता हूँ, और सत्ताईस डिग्री के लिए क्या करोगे आप कि नब्बे में से कितना घटाओगे तो आपके पास सत्ताईस आएगा, तो ये आपको घटाना पड़ेगा तिरसठ, यानी माइनस में सिक्सटी थ्री डिग्री घटाना पड़ेगा, और बाद का प्लस वन यहाँ पे, फिर से नीचे की तरफ ये आपका थ्री कॉस स्क्वायर सेवेंटी डिग्री और ये प्लस में थ्री कॉस स्क्वायर। अब जो तिरसठ डिग्री है इसको नाइन्टी में से घटाना पड़ेगा, तो नाइन्टी में से क्या घटाइए कि आपकी बाकी का ये तिरसठ का तिरसठ बचा ही रहे, तो आपको घटाना पड़ेगा सत्रह डिग्री यानी सेवेंटीन डिग्री, और बाद में माइनस टू का टू जो का त्यों लगा देता हूँ मैं यहाँ पे माइनस टू। अब यहाँ पे देखोगे आप कि थ्री सॉरी ये आपका टू साइन स्क्वायर तिरसठ डिग्री प्लस में टू, अब ये जो साइन 90 डिग्री माइनस में जो थीटा पार्ट है, तो आपको पता होगा यहाँ पे कि साइन 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है, यहाँ पे ये आपका होता है कॉस के लिए, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका क्या कॉस, यानी कि कॉस स्क्वायर थीटा के लिए क्या होगा तिरसठ डिग्री, तो तिरसठ डिग्री प्लस वन का प्लस वन डिवाइड में Three cos square seventy degree plus में थ्री, ये आपका फिर से चेंज हो जाएगा cos ninety degree minus theta. Cos ninety degree minus theta क्या होता है, ये आपका होता है साइन के लिए। यहाँ पे आप लिख दीजिए साइन स्क्वायर सेवेंटी डिग्री और बाद में क्या आपका माइनस टू, तो माइनस टू का टू। अब ये जो आपका फॉर्मूला हो गया इसमें आप देखिएगा कि टू कॉमन निकाल लीजिए ऊपर वाले में। जब आप टू कॉमन निकालिएगा तो अंदर बचेगा आपका साइन स्क्वायर तिरसठ डिग्री प्लस में कॉस स्क्वायर तिरसठ डिग्री। मैंने टू इन दोनों में से निकाला हूँ कॉमन, ये आपका प्लस का बाहर रहेगा। अब इसके नीचे देखिए कि तीन इसमें मिल रहा है कॉमन, तीन निकाल लीजिए कॉमन, क्या बचेगा यहाँ पे कि cos square seventeen degree plus में साइन स्क्वायर सेवेंटी डिग्री और माइनस का टू। अब sine square theta plus cos square theta का मान तो वन होता है और यहाँ पे थीटा के जगह पे तिरसठ डिग्री तिरसठ डिग्री दे रखा है, यानी कि इसका वैल्यू भी क्या होगा वन होगा और प्लस में वन डिवाइड में थ्री, यहाँ भी cos square theta plus sine square theta का फॉर्मूला लगेगा, स्क्वायर लगेगा यहाँ पे, और थीटा के जगह पे यहाँ पे सेवेंटी डिग्री दे रखा है, दोनों में सेम सेम है, यानी कि इसका मान भी क्या होगा वन और माइनस का टू। अब दो में एक से गुना करोगे दो प्लस में वन, तीन में एक से गुना करोगे तीन और माइनस का टू। अब दो में एक गया तीन, तीन बटे एक, यानी फाइनली आंसर क्या आएगा आपके पास तीन आ गया आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे कि tan तीस degree into cosec sixty degree plus tan sixty degree into sec तीस डिग्री, इसको सॉल्व करना है। ये जो वैल्यू दे रखा है आपको tan तीस डिग्री, इसका वैल्यू आपको पता होना चाहिए कि tan तीस डिग्री का जो वैल्यू होता है वो आपका होता है एक बटे रूट तीन इंटू the into, और दे रखा है sec sixty degree, sec sixty degree का जो वैल्यू होता है आपको याद होना चाहिए कि साइन सिक्सटी का होता है रूट तीन बटे दो और साइन का जब रूट तीन बटे दो होता है कॉस सेक उसका क्या है अपोजिट है, यानी कि टू बटे यहाँ पे रूट तीन हो जाएगा। फिर से प्लस टेन सिक्सटी डिग्री, ये आपका रूट तीन होता है और ये होता है सेक सिक्सटी डिग्री, यानी इसका वैल्यू भी क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका कॉस तीस डिग्री का मान होता है रूट तीन बटे दो, ये हो जाएगा आपका दो बटे रूट तीन। ओके, अब ये रूट तीन से रूट तीन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे जब मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ऊपर आपका एक में गया दो, दो बचेगा, नीचे रूट तीन से रूट तीन सिर्फ तीन बचेगा, प्लस में यहाँ पे सिर्फ दो बचेगा। एलसीएम तीन, ये आपका दो, तीन दूनी के छः, यानी कि आठ बटे तीन फाइनल आंसर आपका आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में इस तरह से कुछ क्वेश्चन दे रखा है, बस इसमें स्क्वायर लगा रखा है। तो टेन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री, तो टेन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री का मान क्या होता है, यानी कि टेन सिक्सटी डिग्री का मान अभी अभी मैंने लिखा है रूट तीन, रूट तीन का स्क्वायर कर लीजिए, प्लस में फोर कॉस पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है, एक बटे रूट टू, इसका आप स्क्वायर कर लो, प्लस में कॉसेक तीस डिग्री का मान क्या होता है, कॉसेक तीस डिग्री का मान होता है दो, यानी दो का स्क्वायर कर लीजिए, प्लस में पाँच, और ये आपका कॉस नाइन्टी डिग्री का मान होता है कितना, जीरो, यानी कि जीरो का स्क्वायर। जब इसको कीजिएगा तो स्क्वायर से रूट खत्म, यानी सिर्फ तीन बचेगा, प्लस में चार गुना एक बटा दो का स्क्वायर क्या होता है, एक बटा रूट टू का स्क्वायर, एक बटा दो प्लस में रूट टू का सॉरी दो का स्क्वायर, ये चार, और लास्ट में क्या बचा है, जीरो आपके पास। इससे ये गया दो बार में, यानी कि दो तीन प्लस दो प्लस चार, यानी कि तीन और दो पाँच, पाँच चार नौ, नौ इसका आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है कि थीटा का मान तीस डिग्री रखने पर कॉस थ्री थीटा और प्लस में फोर कॉस क्यू थीटा माइनस में थ्री कॉस थीटा आपस में बराबर होता है। तो एल एच एस को लेते हैं। एल एच एस में दे रखा है कि कॉस थ्री थीटा यानी कि कॉस थ्री और थीटा की जगह पर कितना रखना है, तीस डिग्री, यानी मल्टीप्लाई भी तीस, that means cos ninety degree, और कॉस नाइन्टी डिग्री का वैल्यू होता है जीरो। अब चलते हैं हम लोग आर एच एस पार्ट में। आर एच एस पार्ट में रखना है आपको फोर कॉस क्यू तीस डिग्री माइनस में तीस थ्री कॉस तीस डिग्री। अब फोर का फोर रहेगा यहाँ पे, और तीस डिग्री का मान कितना होता है, ये होता है रूट तीन बटे दो, और पावर में क्या, पावर में तीन, माइनस में तीन गुने ये कॉस तीस डिग्री यानी कि रूट तीन बटे फिर से दो। इसको आप इम्प्लाइज कीजिएगा तो ये आपका चार गुने रूट तीन गुने रूट तीन गुने तो रूट तीन बटा दो गुने रूट तीन बटा दो और रूट तीन बटा दो, माइनस में यहाँ पर हो जाएगा थ्री रूट थ्री बाई दो। अब यहाँ पे देखिएगा ये चार से गया दो बार में, फिर से ये गया इससे, तो आपके पास क्या बचेगा, रूट तीन में रूट तीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा एक तीन बनेगा, और ये रूट तीन फिर से आपको वापस यहाँ पे आ जाएगा। डिवाइड में टू का टू बचा हुआ रहेगा, माइनस में इधर क्या है कि थ्री रूट टू, अब सॉरी थ्री रूट थ्री बचा हुआ है और डिवाइड में टू, ये सेम टू सेम मिल रहा है, दोनों के दोनों कैंसिल हो जाएंगे, यानी क्या आ गया आपके पास जीरो। तो आप देख रहे हो कि एल एच एस में आपका जीरो और आर एच एस में भी zero, that means L H S बराबर हो जाएगा आपका आर एच एस के, और ये चीज़ प्रूव हो जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में पढ़ेंगे, तब तक के लिए बने रहे। Thank you.